हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप? तो चलिए शुरू करते हैं जन्माष्टमी सीरीज की नेक्स्ट झांकी। और आज की झांकी में हम बनाएंगे हमारे बाल गोपाल की एक और सुंदर सी लीला जो उन्होंने अपनी मैया यशोदा के साथ की थी। अगर ये हमारी झांकी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में रेड हार्ट दीजिएगा और राधे राधे लिखिएगा। लीला कौन सी है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। और इसका हम पहले स्केच रेडी करेंगे, वो मेरा बेटा बनाएगा क्योंकि मेरी ड्राइंग कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है और मेरा बेटा ड्राइंग बहुत अच्छी करता है। ये मेरे दोनों बेटे बना रहे हैं, बड़ा बेटा ड्राइंग करेगा और छोटा बेटा उसके साथ कलरिंग करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। हम बनाएंगे पेड़ पौधे, फिर बाद में हम स्केच रेडी करेंगे जो हमारे यशोदा मैया, बाल गोपाल और हमारे बलदाऊ जी का है। तो पहले ये रफ करेंगे। जो लास्ट ईयर जन्माष्टमी थी उसमें भी स्केचिंग मेरे बेटे ने की हुई थी। तो चलिए देखते हैं। ये पेड़ बन रहे हैं और दूसरी तरफ भी हम एक पेड़ और बना लेंगे। और पहले हम बना लेते हैं पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, बादल वगैरह ये सब बना लेंगे। तो इसको हम ये रफ में बना रहे हैं हम, इसके बाद कलरिंग होगी। सूर्य भगवान बन रहे हैं। ये हम ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे, लाइट लाइट बनाएंगे। इसके ऊपर हम आउटलाइनिंग करेंगे, उससे ये डार्क हो जाएगा। ये झाड़ियाँ बन रही हैं, यानी बलराम जी बन रहे हैं। ये उनकी आंखें बन रही हैं, टीका बन गया उनका माथे का। तो ये उनके बाल बन रहे हैं। अब देखिए फेस की लुक आ रही है थोड़ी थोड़ी। देखिए ये फेस बन गया है उनका, उनके बाल बनाएंगे। तो चलिए बलदाऊ जी का स्केच रेडी होता है, स्केच रेडी करके फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे बलदाऊ जी यानी हमारे बलराम जी बन के रेडी हो गए हैं। तो ये देखिए आप, मैं सीधे करके दिखाती हूँ जरा। ये देखिए, ये उनका स्केच बन के रेडी हो गया, कितना प्यारा लग रहा है। अभी तो कलर हुआ ही नहीं, कलर के बिना कितने अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए अब बनाते हैं हमारी यशोदा मैया। सीधा करो। तो चलिए अब बनाते हैं हमारी प्यारी सी यशोदा मैया। ये देखिए यशोदा मैया की आईज बन रही है, ये उनका फेस बन रहा है। तो चलिए यशोदा मैया का फेस बना के फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी यशोदा मैया बन के रेडी हो गई है, हमारे बाल गोपाल जी। तो चलिए उनको बना लेते हैं। इनको बनाते ही आपको पता चल जाएगा कि ये कौन सी झांकी है और हमारे प्रभु की कौन सी लीला बना रहे हैं हम। तो चलिए बना लेते हैं हमारे बाल गोपाल जी को।
तो पहले उनकी आँखें बनाते हैं और उनका मुखमंडल बन रहा है और बाद में बनाएँगे हम उनका टीका। तो चलिए हमारे बाल गोपाल जी का फेस बना के फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए ये हमारे बाल गोपाल जी का स्केच बन के रेडी हो गया है। अब हम करेंगे इसमें आउटलाइनिंग। तो ब्लैक मार्कर से हम इसको आउटलाइनिंग करेंगे। तो चलिए पहले सभी को आउटलाइन कर लेते हैं, फिर आउटलाइन करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए स्केच बन के रेडी हो गया है और आउटलाइनिंग हमने कर ली है। अब हम करेंगे कलरिंग करेंगे, इसमें रंग भरेंगे। तो रंग भरने के लिए हमारे पास दो आर्टिस्ट है, एक छोटा एक बड़ा। ये देखिए, ये एक छोटा है और एक ये बड़ा है। इसने ये पेंटिंग बनाई है। तो चलिए अब करते हैं कलरिंग। तो चलिए शुरू कीजिए। बड़ा छोटे को बताएगा कि कौन सा कलर कहाँ करना है, तो वो वही करेगा, क्योंकि वो अभी वो छोटा है, उसको पता नहीं है, उसको कलर करके बता देगा, वो कर, करता जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, कलरिंग हो रही है। ये छोटे छोटे आर्टिस्ट लगे हुए हैं कलर करने के लिए और हमारे बाल गोपाल की सुंदर अच्छी, छोटे बादशाह में बोले तो सुंदर अच्छी लीला को बना रहे हैं। तो चलिए इनका थोड़ा सा जो कलर कर रहे हैं वो कंप्लीट होता है तो फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए कलरिंग हो रही है यशोदा मैया के घाघरे में और बलराम जी और कृष्ण कन्हैया के धोती पे कलर हो गया है। तो चलिए सारे को कलर करके फिर आपको दिखाते हैं, पूरी पिक्चर को रेडी कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इसका फाइनल लुक। ये हमारे कृष्ण लल्ला जी के मुखमंडल में यशोदा मैया ने जो ब्रह्मांड देखा था, ये उसकी झांकी है। तो चलिए इसको आगे बढ़ाते हैं। और
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी झांकी का एक पार्ट बन के रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसका दूसरा पार्ट बनाएँगे जो हमारे यशोदा मैया ने हमारे बाल गोपाल के मुख में ब्रह्मांड के दर्शन किए थे। तो चलिए अब बनाते हैं हम ब्रह्मांड। ब्रह्मांड बनाने के लिए फ्रेंड्स ये मैंने ए फोर शीट ली है, इसी पे ही मैं ब्रह्मांड बनाऊंगी। तो वो कैसे बनाऊंगी तो चलिए देखते हैं। ये देखिए मैंने ये लिया है एक पेज। अब हम क्या करेंगे, ये आपको कोई भी स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगा। अब क्या करेंगे, तो चलिए पहले ग्लू लगा लेते हैं। ज़्यादा ग्लू नहीं लगाएंगे, हल्की हल्की लगाएंगे। इसको इसके बीचों बीच यानी सेंटर में चिपका देंगे।
अब क्या करेंगे, ये देखिए, ये छोटे छोटे ग्रह हैं, इनको मैं इनके आगे पीछे लगा दूंगी। ये मेरे को पता नहीं कौन कौन से हैं, मैंने इनके नाम काट लिए हैं, पर फिर भी मैं यहाँ यहाँ इनके चिपका दूंगी। तो चलिए इतना चिपका लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा ब्रह्मांड बन के रेडी हो गया है और साइड में थोड़ी जगह रहती थी, यहाँ पर स्पेस थी, तो मैंने यहाँ अपने बेटे से बोलकर यहाँ पिक्चर बनवा दी, तो ये बन के रेडी हो गया। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों पिक्चरों को ज्वाइंट करेंगे। तो कैसे करेंगे, ये देखिए,
ये दोनों पिक्चरें ज्वाइंट करने के लिए ये मैंने बॉक्स लिया है, इससे ज्वाइन करेंगे। और वो मैं कैसे ज्वाइन करूँगी मैं आपको बाद में बताती हूँ। पहले हमने जो इसके ऊपर लगाने के लिए हमारी यशोदा मैया वाली पिक्चर है, ये देखिए, इसके में जो हमारे बाल गोपाल जी का ये मुखमंडल है, इसको हम क्या करेंगे, कटर और छोटी सीजर की हेल्प से इसको काट लेंगे। तो चलिए पहले काट लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने काट लिया है और हम इसको यहाँ चिपकाएंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारी ब्रह्मांड वाली पिक्चर है उसको हम इसके बीच में चिपकाएंगे ऐसे, ये देखिए, ऐसे इसके बीच में चिपकाएंगे। वो कैसे चिपकाएंगे, सेलो टेप की हेल्प से हम क्या करेंगे, इसको ऐसे लेंगे और इसके नीचे एक जैसे करके ऐसे लगा देंगे और यहाँ से इसको काट लेते हैं। ये देखिए, ये हमारी सेलो टेप लगी। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे पकड़ेंगे और धीरे से अंदर जाने देंगे और पिक्चर को सेट करके सेलो टेप को दबा देंगे और पिक्चर हमारी नीचे से ज्वाइंट हो जाएगी। ये देखिए, और सेम हम क्या करेंगे, वैसे ही हम उसको ऊपर से ज्वाइंट करेंगे जैसे हमने उसको ज्वाइंट किया है। इसको थोड़ा सा टेढ़ा करके पिक्चर के ऊपर ऐसे स्टिक कर देंगे। और फिर हम क्या करेंगे, इसको ऐसे पिक्चर को पकड़ेंगे और इसको ऐसे सेलो टेप को बाहर की तरफ स्टिक कर देंगे। ये देखिए, तो ये देखिए हमारी ब्रह्मांड की पिक्चर अंदर बन के रेडी हो गई है। अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाली पिक्चर को लगा लेते हैं। ये देखिए, इसको ऐसे लेंगे, सेट करके देखेंगे और मार्कर या पेंसिल की हेल्प से यहाँ निशान लगा लेंगे। ये देखिए ये देखिए निशान लग गया। अब हम क्या करेंगे, इसको काट लेंगे। तो काटने के लिए हमने ये छोटा सा होल नहीं काटना, हम क्या करेंगे, इसी के हिसाब से एक स्क्योर पीस काट लेंगे इसको सीजर से। अगर थोड़ा रफ भी हो जाता है तो कोई बात नहीं, ये अंदर ही रहेगा, दिखाई नहीं देगा। ये कट गया। अब हम क्या करेंगे, हमारी पिक्चर लेंगे और इसको यहाँ लगाएंगे। हमने अंदर वाली पिक्चर को चिपकाया, सेम है, हम ऐसे ही इसको चिपका लेंगे। पहले ऊपर लगाएंगे फिर हम नीचे लगाएंगे। इसको पहले चेक कर लेंगे होल को, उसके सेंटर में है ऐसे। और फिर हम क्या करेंगे, पिक्चर को ऊपर से ऐसे स्टिक करेंगे और यहाँ ऐसे दोनों तरफ से ऐसे लगा देंगे टेप को और सीजर की हेल्प से इसको यहाँ से काट देंगे। ये देखिए, और यहाँ कॉर्नर से काट के इसको सीधा करेंगे और अंदर को फोल्ड कर देंगे। तो चलिए सभी को मैं स्टिक कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने ऊपर से नीचे से और सभी तरफ से इसको अच्छी तरह चिपका लिया है। ये हमारी झांकी बनके रेडी हो गई है। इसमें ब्रह्मांड कैसे दिखाई देगा वो मैं आपको अब करके बताती हूँ। तो चलिए मैं आपको ब्रह्मांड के दर्शन कराती हूँ। हमारी यशोदा मैया ने कैसे ब्रह्मांड के दर्शन किए थे। तो ये रहे हमारे कृष्ण लल्ला जी और उनका मुखमंडल। और चलिए मैं आपको ब्रह्मांड के दर्शन करवाती हूँ। तो ये देखिए, पूरे ब्रह्मांड के दर्शन कीजिए आप। और साइड पे मैं देखिए ये विष्णु भगवान की पिक्चर बनी हुई है। और ये देखिए पूरे ब्रह्मांड के दर्शन हमारी यशोदा मैया ने किए थे। आपको क्या, तो ये हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो कमेंट में राधे राधे लिखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा नई नई वीडियो देखने के लिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।